ये है Realme 12 5G और ये है Redmi 12 5G। तो आज की इस वीडियो में हम करेंगे इन दोनों की unboxing और comparison एक साथ। नजर डालेंगे basic features, look design, camera पर देखेंगे कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए रहता है सबसे बेस्ट। तो येलो कलर के बॉक्स में Realme 12 और व्हाइट कलर के बॉक्स में Redmi 12 5G आता है और Redmi 12 5G के बॉक्स पर आपको मोबाइल का डिजाइन भी देखने को मिल जाता है। चलिए फटाफट से दोनों के बॉक्स ओपन कर लेते हैं। आप भी चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए क्योंकि ऐसी वीडियोस आपके लिए मैं यहाँ पर रेगुलर लाता रहता हूं। तो शुरुआत हम Realme 12 से करते हैं। सबसे ऊपर एक मिनी बॉक्स हमें नजर आता है, जिस बॉक्स के बैक साइड में सिम इजेक्टर पिन, अंदर quick start guide, user manual, phone को सेफ्टी देने के लिए फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन का काफी सॉफ्ट कवर मिल जाता है। इसके बाद स्मार्टफोन इसे रखेंगे फिलहाल साइड में और अंदर देखने पर हमें मिलता है एक बहुत बड़े साइज का हैवी चार्जर अडेप्टर जो है 45 वॉट का सुपर बुक। ये मोबाइल को काफी फास्ट चार्ज करेगा और यूएसबी केबल जो है type A to type C मिलती है, लेंथ और क्वालिटी भी बढ़िया मिल जाती है। आते हैं Redmi 12 5G पर। यहाँ सबसे ऊपर स्मार्टफोन, इसे फिलहाल साइड रख के अंदर यहाँ भी एक बॉक्स मिलता है जिसके बैक साइड में सिम इजेक्टर पिन और फोन को सेफ्टी देने के लिए फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन का कवर यहाँ भी मिल जाता है। चार्जर साढ़े बाईस वॉट का है, फोन सपोर्ट करेगा 18 वॉट तक ही। इसके बाद जो यूएसबी केबल हमें मिलती है type A to type C दी गई है। और ये है दोनों स्मार्टफोन जिनका फ्रंट लुक देखिए दोस्तों, इन हैंड फील दोनों ही स्मार्टफोन हाथ में कंफर्टेबल फील हो रहे हैं और काफी स्लिम भी लग रहे हैं। दोनों ही स्मार्टफोन पंच होल डिस्प्ले के साथ आते हैं और दोनों पर प्री अप्लाइड स्क्रैच गार्ड भी मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन के बैक साइड का लुक देखिए, बिल्कुल फ्लैट बैक पैनल दोनों स्मार्टफोन के आपको मिलेंगे, लेकिन अंतर है दोस्तों, ग्लास बॉडी मिलती है Redmi 12 5G में, प्लास्टिक पॉलीकार्बोनेट बॉडी मिलती है Realme 12 में। अब करीब से देखिए, सबसे पहले Realme 12 का बैक पैनल, लाइट का रिफ्लेक्शन काफी कमाल का, बीच में ये लाइन काफी कमाल की लग रही है, Realme की ब्रांडिंग की गई है, लाइट रिफ्लेक्शन काफी अच्छा लग रहा है दोस्तों। कैमरा मॉड्यूल एक बड़ा सा सर्कल यहां पर पीछे चिपका दिया है जिसके अंदर सारे के सारे कैमरा रखे गए हैं और ये थोड़ा सा उठा हुआ आपको नजर आ रहा होगा। दो कैमरा नजर आ रहे हैं इसके अंदर, दूर से देखने पर तीन कैमरा नजर आ रहे हैं, लेकिन एक शो पीस बनाया है कंपनी ने। तो यहां जो मेन प्राइमरी कैमरा आपको मिल रहा है वो है 108 मेगापिक्सल का और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर कैमरा दिया गया है विद एलईडी फ्लैश लाइट। वहीं पर Redmi 12 5G का जो बैक पैनल है इस पर भी लाइट का काफी कमाल का रिफ्लेक्शन देखने को मिलता है और फिंगरप्रिंट इतनी जल्दी विजिबल नहीं होते इसके बैक पैनल पर। Redmi की ब्रांडिंग, कैमरा मॉड्यूल, तीन लेंस नजर आ रहे हैं जिसमें कैमरा तो दो ही मिलते हैं और इनके लेंस भी हल्के उठे हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ मेन प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का और 2 मेगापिक्सल का depth sensor camera with LED flash light दिया गया है। फ्रंट में तो दोनों ही स्मार्टफोन पंच होल के अंदर दे रहे हैं 8 मेगापिक्सल।
का सेल्फी कैमरा। दोनों स्मार्टफोन के चारों कॉर्नर राउंडेड, साइड में बिल्कुल फ्लैट, राइट साइड में पावर ऑन की, वॉल्यूम रॉकर्स और फिंगरप्रिंट सेंसर मिलेंगे। ऊपर की साइड आपको Realme में सेकेंडरी माइक नॉइस कैंसलेशन के लिए साथ ही स्पीकर पोर्ट भी दिया गया है, यानी कि इसमें डुअल स्टीरियो स्पीकर मिल जाते हैं। सिम ट्रे भी आपको ऊपर की साइड ही मिलती है, जबकि Redmi में आपको आईआर ब्लास्टर मिलता है जिसका यूज आप रिमोट कंट्रोल के लिए कर सकते हैं और 3.5 mm का ऑडियो जैक भी ऊपर की साइड दिया गया है। लेफ्ट साइड में सिम ट्रे दी है Redmi ने। बॉटम में 3.5 mm का ऑडियो जैक Realme दे रहा है। बाकी दोनों में प्राइमरी माइक, चार्जिंग जैक और स्पीकर दिए गए हैं। अब दोनों स्मार्टफोन को हमने ऑलरेडी बूट करके रखा हुआ है, इनकी ब्राइटनेस को भी 100% किया हुआ है। अब आपको करीब से दोनों के डिस्प्ले दिखाते हैं। तो ज्यादा ब्राइट और कलरफुल डिस्प्ले आपको Realme 12 की नजर आ रही होगी, क्योंकि यहां आपको मिलती है 950 निट्स तक की पीक ब्राइटनेस, जबकि Redmi में आपको ओनली 550 निट्स तक की ही पीक ब्राइटनेस मिलती है। तो ब्राइटनेस में आगे Realme निकल गया। बाकी जो एज और बेजल्स है, कॉर्नर ऊपर से पतले, नीचे चिन थोड़ी सी ज्यादा मिलती है और जो यूजर इंटरफेस है दोनों स्मार्टफोन का वो अलग अलग है दोस्तों। Realme में स्क्रॉल अप करते ही सारे एप्लीकेशन आपको नजर आ जाएंगे और Redmi में होम स्क्रीन में राइट साइड में स्क्रॉल करने पर सारे एप्लीकेशन नजर आएंगे। Pre install application, pre install games काफी सारे मिलते हैं यहाँ Redmi में, जबकि यहाँ प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन Realme में काफी सारे मिलते हैं। हालांकि आप इनको अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं। टच ज्यादा स्मूथ मिलेगा आपको Realme 12 का, क्योंकि यहाँ पर आपको दिया गया है 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। Redmi में आपको ओनली 90 हर्ट्ज का ही रिफ्रेश रेट मिलता है। चलिए बात करते हैं डिस्प्ले की। तो Realme तो Realme 12 5G में आपको 6.72 इंच की full HD plus IPS LCD मिलती है, जिसका aspect ratio 20:9, screen resolution 1080 into 2400 pixel, pixel density 392 PPI की मिलती है। वहीं पर Redmi 12 में आपको 6.79 इंच की full HD plus IPS LCD मिलती है, इसका एस्पेक्ट रेशो भी 20:9, स्क्रीन रेजुलेशन 1080 into 2460 pixel, pixel density 396 PPI की मिलती है। साथ ही कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोडक्शन भी इस फोन में दिया गया है। Realme ने कौन सा प्रोडक्शन दिया है ये कंपनी ने कहीं भी मेंशन नहीं किया है। हाइट को देखें दोनों स्मार्टफोन की तो अंतर है दोस्तों। यहाँ पर Realme की हाइट है 165.6 मिलीमीटर और Redmi की हाइट है 168.6 मिलीमीटर। थिकनेस में भी अंतर है, 7.69 मिलीमीटर की थिकनेस Realme में, Redmi में 8.1 mm की थिकनेस मिलती है। वहीं पर दोनों स्मार्टफोन के अंदर 5000 mAh की बैटरी लगी है। IP54 की IP54 की रेटिंग Realme 12 को मिली है और IP53 की रेटिंग मिली है Redmi 12 को, यानी कि हल्के फुल्के स्प्लैश प्रूफ, पानी कुछ नहीं बिगाड़ने वाला दोनों स्मार्टफोन का, अगर हल्के फुल्के पानी के छींटे या फिर बारिश में आप भीग जाते हैं। Realme 12 आता है android 14 के साथ, Redmi 12 आता है android 13 के साथ और दोनों में 2.2 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर, चिपसेट अलग अलग है। MediaTek Dimensity 100 प्लस का मिलता है रियलमी में और रेडमी में मिलता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 4 जेन 2 का। ये बेस्ड है 4 एनएम के फैब्रिकेशन पर, ये है बेस्ड 6 एनएम के फैब्रिकेशन पर और माली जी फिफ्टी सेवन के ग्राफिक, यहाँ एड्रीनो 613 के ग्राफिक मिलते हैं। बाकी रैम मिलेगी सिक्स जीबी की L P D D R four X वाली और स्टोरेज दोनों में वन ट्वेंटी एट जीबी का दिया गया है। एक्सपेंडेबल मेमोरी को वन टेराबाइट तक बढ़ा सकते हैं। स्टोरेज टाइप यूएफएस 2.2 का दिया गया है। बाकी सिक्योरिटी अपडेट भी दो साल तक इन स्मार्टफोन में मिल जाएंगे। एंड्रॉइड 15 का अपडेट रियलमी ने दावा किया है कि 12 में जरूर देंगे और android 14 का अपडेट रेडमी ने दावा किया है। हालांकि अभी तक तो आया नहीं है redmi 12 में और Realme 12 तो लेटेस्ट स्मार्टफोन है। वैसे तो इन दोनों स्मार्टफोन का कैमरा कंपैरिजन नहीं बनता, लेकिन फिर भी हम देख लेते हैं एक छोटी सी नजर में। दोस्तों यहाँ पर दोनों स्मार्टफोन के रियर कैमरा को हमने नॉर्मल मोड में ओपन किया हुआ है, तो यहाँ पर कैमरा क्लैरिटी आप देख सकते हैं, जूमिंग भी देख लेते हैं। तो यहाँ टेन एक्स जूम सपोर्ट करता है redmi 12 और Realme 12 करता है ट्वेंटी एक्स तक का जूम सपोर्ट। तो ये अंतर है दोस्तों, जूमिंग पावर ज़्यादा रियलमी में मिलती है, कैमरा क्लैरिटी भी ज़्यादा बेटर आपको रियलमी की ही मिलेगी। फुल एचडी में दोनों से आप वीडियो शूट कर सकते हो, दोनों से थर्टी एफपीएस में ही वीडियो शूट होगी दोस्तों। फ्रंट कैमरा देखते हैं दोनों स्मार्टफोन का, जो है एट मेगापिक्सल का। और ये देखिए दोस्तों, फ्रंट कैमरा ज़्यादा बेटर रियलमी का ही लग रहा है दोस्तों। एक्चुअल जो नेचुरल कलर है वो Realme 12 के कैमरा से ज़्यादा बेटर से आपको देखने को मिलेंगे। ओवरऑल देखा जाए तो दोनों ही स्मार्टफोन अपनी अपनी विशेष खूबियों के साथ आते हैं, लेकिन बात आती है हमें कौन सा स्मार्टफोन परचेज करना चाहिए, तो Realme 12 है लेटेस्ट स्मार्टफोन जिसका प्राइस का अभी कोई ठिकाना नहीं है दोस्तों। अभी आप फ्लिपकार्ट पर इसका प्राइस चेक करो दोस्तों, six G B one twenty eight G B variant सत्रह हजार रुपए का है और दो दिन पहले पंद्रह हजार रुपए का था। हालांकि रियलमी की वेबसाइट पर आपको कूपन मिल जाता है दो हजार का और उससे आपको ये मिलेगा पंद्रह हजार रुपए में। सत्रह हजार रुपए तो मैं बिल्कुल भी नहीं कहूंगा कि सत्रह हजार रुपए खर्च करके इस स्मार्टफोन को परचेज करो। आज आप सत्रह हजार रुपए का खरीदोगे, कल को आपका दोस्त पंद्रह हजार रुपए में खरीदेगा, तो आप ही का नुकसान है दोस्तों। इसीलिए जब सस्ता दिखे तभी परचेज कीजिए। और ये जो Redmi 12 है दोस्तों, इसके जो लोअर वेरिएंट है वो आपको ग्यारह हजार रुपए का मिल जाएगा और ये जो six G B one twenty eight G B variant है ये मिलेगा आपको बारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का। Four G B one twenty eight G B variant ग्यारह हजार रुपए का इसलिए हो रखा है क्योंकि अमेजन इस पर हजार रुपए का कूपन आपको दे रहा है, जिससे काफी सस्ता आपको इसका four G B one twenty eight G B variant मिल जाएगा। और बढ़िया भी है दोस्तों, आजकल वर्चुअल रैम का तो सपोर्ट मिल ही जाता है, प्रोसेसर इस फोन में अच्छा है। अगर आप फोर जी बी वाला वेरिएंट भी परचेज करते हो, अगर आपको इतनी नीड नहीं है रैम की तो परचेज कर सकते हैं। ओवरऑल देखा जाए तो अपनी अपनी विशेष खूबियों के साथ आ रहे हैं दोनों स्मार्टफोन। अब तो आप सभी की पसंद मैटर करती है। कमेंट बॉक्स में बताइए इन दोनों में से आपको कौन सा स्मार्टफोन बढ़िया लगा, कौन सा आप परचेज करना चाहोगे। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी के जरूर कुछ ना कुछ काम आएगी।